Water stands at a depth h in a tank whose side walls are vertical. ठीक है, सो ये टैंक है एक जिसमें वाटर स्टोर है, इसका साइड वॉल जो है ये वर्टिकल है। A hole is made in one of the side wall at a height h below the water surface. So water surface से h हाइट बिलो एक होल इसमें बनाया हुआ है। The stream of water emerging from the hole strikes the floor at a distance R. जो वाटर यहाँ से इमर्ज हो रहा है, जिसको हम लोग, अ, एफ्लक्स भी बोलते हैं, ये at a distance R from the tank surface पर, ग्राउंड सरफेस पर स्ट्राइक कर रहा है। ठीक है, the stream of water emerging from the hole strikes the floor at a distance R from the tank, where R is given by four options are given, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। ठीक है, कि आर का वैल्यू जो है वो in terms of capital H and small h क्या होगा। ठीक है, सो आइए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो ये फ्लूइड मैकेनिक्स का क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग बर्नौली थ्योरम यूज करेंगे। सो बर्नौली थ्योरम क्या बोलता है, P plus rho g h plus half rho v square is equal to constant. ठीक है, किसी भी फ्लूइड में, ठीक है, कोई भी कंटेनर में जिसमें फ्लूइड अगर स्टोर है या फिर कोई भी, अ, फ्लूइड जो मोशन में है, ठीक है, उसके लिए हम लोग ये यूज़ करते हैं। ठीक है, जिसमें पी जो है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, pressure, pressure energy per unit volume. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, potential energy per unit volume. इसको हम लोग बोलते हैं kinetic energy per unit volume of liquid. ठीक है, सो याद रखिएगा पर यूनिट वॉल्यूम। ठीक है, सो कहने का मतलब है जो pressure energy per unit volume है, potential energy per, per unit volume and the kinetic energy per unit volume, तीनों का सम लिक्विड में किसी भी प्लेस पर वो कांस्टेंट होता है। ठीक है, जैसे ये अगर मान लीजिए कंटेनर है इसमें कि लिक्विड स्टोर है, तो इसमें अगर इस, अ, डेटम में लगाइएगा, मीन्स ग्राउंड सरफेस पर अगर लगाइए आप इस बर्नौली प्रिंसिपल को, सो इसमें P plus rho g h plus half rho v square, तीनों एनर्जी जब यहाँ पे निकालिएगा या यहाँ पे निकालिएगा या यहाँ पे निकालिएगा, ये तीनों का सम जो है कांस्टेंट ही होगा। ठीक है, सो इसको हम लोग को यूज़ करना है ना। तो सबसे पहले आइए हम लोग डायग्राम देखिए आपके सामने में है। सो इसमें हम लोग सबसे पहले क्या यूज़ करेंगे, बर्नौली प्रिंसिपल को हम लोग यूज़ करके यहाँ से velocity of efflux निकालेंगे। ठीक है, सो एक सेपरेट डायग्राम हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं पहले। This is R, okay, filled with tank filled with liquid, this distance is h, this is capital H, Let velocity of efflux और velocity of emerging liquid is V, ठीक है। सो हम लोग सबसे पहले बर्नौली प्रिंसिपल अप्लाई करते हैं। तो बर्नौली, बर्नौली प्रिंसिपल जब अप्लाई करेंगे हम लोग, सबसे पहले इस सरफेस पर, है ना, जहाँ पर होल किया हुआ है, दिस सरफेस को हम लोग लेवल वन, वन बोल देते हैं, लेवल वन, और ये जो टॉप सरफेस आप देख रहे हो इसको हम लोग लेवल टू बोलते हैं, ठीक है। सो इन दोनों के बीच में लगाइएगा। तो सबसे पहले जब लेवल वन पे लगाएंगे, सो इस पॉइंट पर, इस लेवल पर तीनों एनर्जी का सम निकालिए। सो जब तीनों एनर्जी का सम हम लोग इस लेवल पे निकालेंगे, सो क्या होगा, देखिए इसको आपने डेटम माना है लेवल वन, ग्राउंड इसको अगर मानते हैं तो यहाँ पर h का वैल्यू क्या हो जाएगा, h इक्वल टू जीरो, ठीक है। क्योंकि फ्लूइड के किसी भी क्वेश्चन में, इस तरह के क्वेश्चन में जो है बर्नौली प्रिंसिपल अप्लाई करने आपको आना चाहिए, ठीक है। सो इसको हम लोग लेवल वन माने हैं, इसको डेटम मान लेते हैं। h का वैल्यू यहाँ पर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। मीन्स हाइट जो है यहाँ पर इस इक्वेशन में h का वैल्यू जीरो पुट करेंगे। इस h को इससे नहीं लेना है, इस h और ये h दोनों में डिफरेंस है, ठीक है। ये जनरल फार्मूला है, है ना। जनरल फार्मूला में h का वैल्यू हम लोग को देखना है, हाइट ऑफ क्या होगा, ठीक है। सो यहाँ पर जो है हाइट हम लोग का जीरो हो जाएगा, चूंकि हम लोग उसको डेटम माने हैं। सो इस सरफेस पर हमारे पास सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, दो ही, अ, एनर्जी होगा, एक pressure energy per unit volume, दूसरा kinetic energy per unit volume, ठीक है। सो सबसे पहले लेवल वन के लिए लिखते हैं हम लोग तीनों सम। सो इस लेवल पे क्या हो जाएगा, देखिए, अ, लेवल वन पर, सो यहाँ पर वेलोसिटी है इमर्जिंग लिक्विड का, so half rho V square तो रहेगा ही, प्लस ये पी रहेगा आपका जो कि आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, ठीक है। सो इस दोनों को हम लोग लिख देते हैं, ठीक है। So P plus, P plus half rho V square, ठीक है, then equal to level two पे चले जाइए। सो यहाँ पर अगर इसको आपने डेटम माना है h equal to zero, so यहाँ से इसके रिस्पेक्ट में आप लगा रहे हो, सो ये हाइट कितना हो जाएगा, h, ठीक है। सो इस सरफेस पर जब आप लगाइएगा तो एक तो आपका हो जाएगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर पी, ये वाला जो है टर्म, जैसे यहाँ पर ओपन स्पेस है तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर तो होगा ही, ठीक है। सो सिमिलरली यहाँ पर पी हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा, हाइट आपका बढ़ गया, so potential energy of liquid आपका बढ़ जाएगा, so it is rho G H, है ना। और प्लस यहाँ से यहाँ पर लिक्विड का कोई मोशन नहीं है, स्टैटिक है, सो ये क्या हो जाएगा आपका थर्ड टर्म जीरो हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। सो इस लेवल पर वेलोसिटी जीरो और इस लेवल पे क्या होगा, लेवल वन पे एच जीरो हो गया, ठीक है। सो देखिए पी कैंसिल हो गया, है ना। सो वेलोसिटी कितना आ जाएगा, रो भी यहाँ कैंसिल हो जाएगा, सो वेलोसिटी आपका आ जाएगा it is root two G H, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, velocity of, velocity of emerging liquid और velocity of efflux, ठीक है। सो ये हमारा निकल गया।
अब जो रेस्ट पार्ट है हॉरिजॉन्टल रेंज निकालने के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, प्रोजेक्टाइल का कंसेप्ट, ठीक है। सो देखिए क्या हो रहा है, यहाँ से इस ग्राउंड से लेकर ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं होल, सो ये हाइट कितना है, this height is the whole h minus this small h, so it is capital H minus small h, ठीक है। सो लिक्विड जो यहाँ से इमर्ज हो रहा है वो जितने टाइम में उसका हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट कैपिटल आर हो रहा है उतना ही टाइम में उसका वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, एच माइनस एच, जो जनरल प्रोजेक्टाइल का कंसेप्ट है। फर्दर जो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है वो भी होगा, जो लिक्विड यहाँ से निकल रहा है उसका वेलोसिटी भी, बट इसका वर्टिकल डायरेक्शन में कोई वेलोसिटी नहीं है, याद रखिए। सिमिलरली हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन नहीं है, बट वर्टिकल डायरेक्शन में क्या है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है। सो इसके मोशन को हम लोग टू डायमेंशन में डिवाइड करके देखेंगे, एक वर्टिकल एक हॉरिजॉन्टल, ठीक है। सबसे पहले आते हैं for horizontal motion, for horizontal motion. So horizontal motion के लिए क्या करेंगे, फॉर्मूला एक ही यूज होगा, S equal to U T plus half A T square, ठीक है, दोनों ही केस के लिए। सो पहले हॉरिजॉन्टल मोशन में आते हैं। सो एस का वैल्यू क्या हो जाएगा, R this displacement, horizontal velocity कितना है, भी है, मान लिया टाइम टी लगा, plus half A T square. So horizontal direction में कोई एक्सेलरेशन नहीं है, सो दिस इज जीरो, ठीक है। सो इसका मतलब जो हमारे पास रेंज जो आया that is V T. So velocity तो निकला हुआ है, टाइम का वैल्यू हम लोगों को निकालना पड़ेगा, ठीक है। Then for, for vertical motion, vertical motion, so vertical motion के लिए हम लोग सेम फॉर्मूला यूज करेंगे, बट इसमें एस का वैल्यू क्या हो जाएगा, वर्टिकल डायरेक्शन का displacement, so it is capital H minus H equal to, अब देखिए वर्टिकल डायरेक्शन में कोई वेलोसिटी नहीं है, so it is zero, zero into T, zero ही हो जाएगा, देन प्लस हाफ, ठीक है, लिक्विड इज फॉलिंग डाउन किस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में ग्रेविटी जी है, सो हाफ जी और टाइम तो सेम रहेगा जी टी स्क्वायर, ठीक है। सो टी का वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगा, two H minus H by G, ठीक है। सो अब इस टी को यहाँ पुट कीजिए और इस वेलोसिटी को इसमें पुट कीजिए, ठीक है। सो देखिए रेंज क्या आएगा, range equal to velocity is root two G H, okay, then time का वैल्यू इट इज टू, ये रूट ओवर होगा, यहाँ पर देखिए टी स्क्वायर है, so this is root over, okay. So two H minus H by G root over, ठीक है। सो देखिए जी तो कैंसिल हो गया है ना, और टू टू फोर हो जाएगा, सो फोर का रूट टू हो जाएगा, so it is two root over H H minus H. So this is the range, this is the range. Range कितना आ गया, two times root over H capital H minus H, ठीक है। ये आपका रेंज आ जाएगा। मीन्स जो इमर्जिंग लिक्विड है वो at a distance two root over small h bracket में एच माइनस एच, ठीक है, ये डिस्टेंस पर स्ट्राइक करेगा। इसका वैल्यू जो होगा दिस इज, है ना। सो देखिए आंसर कौन सा है, इसमें कोई ऑप्शन है। सो This option is correct. Okay, C two root over small h capital H minus small h, ठीक है। So this is the correct option. So main इस क्वेश्चन में है बर्नौली प्रिंसिपल लगाना हम लोगों को यूज, यूज करना हमको आना चाहिए। अगर ये आता है तो इस तरह का कोई भी क्वेश्चन जो है बन जाएगा, ठीक है। सो इसको आप लोग देखिए।